तो गाइज सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो आ चुका है। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। गाइज इस वक्त जो है मैं लेटेस्ट बना हुआ था, एक बार मैंने सोचा मैं लाइव हो जाऊं, लेकिन फिर बड़े रुक रुक के अपडेट्स आ रहे थे, आ, कुछ इश्यूज़ की वजह से लेट से हियरिंग भी शुरू हुआ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के हियरिंग आ चुका है गाइज। और मैं एक बात बोलूँगा आप लोगों को कुछ भी बताने से पहले कि प्लीज़ दिल को छोटा करने की ज़रूरत नहीं है, दिल छोटा मत कीजिए, अफसोस जाहिर मत कीजिए, because सुप्रीम कोर्ट में जिस तरह से हमारे एडवोकेट ने अपनी बात को रखा है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट ये निकला कि आपका जो ये पीआईएल है ये थोड़ा सा लेट हुआ, अब तो पेपर शुरू हो चुके हैं, अगर थोड़ा पहले आया होता तो शायद बात कुछ और होता। और जो ऑर्डर भी उन्होंने दिया वो ऑर्डर भी मैं आपको दिखा रहा हूं, ये इस वक्त इस स्क्रीन पर ऑर्डर है, at this belated stage the writ petition can not be entertain. Belated stage मतलब देर से ये रिट, इस बहुत देर हो चुके स्टेज में जब ये पहुंचा है तो इस रिट पिटिशन को एंटरटेन नहीं किया जा सकता, क्योंकि जो माइनर सब्जेक्ट्स के पेपर हैं वो शुरू हो चुके हैं। ठीक है, we hope that all the precautions will be taken. जजेस ने कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि सीबीएसई या आईसीएसई बोर्ड जो है, सरकार जो है वो पूरे प्रिकॉशंस लेगी एग्जाम कंडक्शन में, hence this writ petition is disposed, इसलिए रिट पिटिशन डिस्पोज किया जाता है। यानी कि गाइज सीबीएसई अपने ही तरीकों से जो हम लोग सोच रहे थे कि पहला हियरिंग को जानबूझ करके टाला गया, टलवाया सीबीएसई ने एक तरह से या आईसीएसई बोर्ड ने, वो जानबूझ के ही था। बच्चे भी ठीक ही कह रहे थे कि भाई माइनर सब्जेक्ट्स के एग्जाम शुरू हो गए सर, एडमिट कार्ड भी इशू हो गया, अब तो दिक्कत होगा, ये हम लोग भी समझ रहे थे। लेकिन खैर अब जो है वो माननीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आया है गाइज, इसको कुछ नहीं किया जा सकता। हालांकि मैं अपने तरफ से thanks बोलूँगा सीनियर एडवोकेट मिस्टर हेगड़े को कि उन्होंने बहुत ही अच्छा जो है वो अपने तरफ से स्टूडेंट्स की तरफ से पक्ष रखा। Thanks to the senior advocate and his and his team. लेकिन यहाँ पे जो बड़ी बात है गाइज कि आप लोगों को अफसोस बहुत ज़्यादा लेके नहीं चलना है गाइज, क्योंकि सब लोग जानते थे, हम लोग आज सुबह से बात कर रहे थे, हमने भी ये चीज़ कहा था कि भाई सीबीएसई और आईसीएसई क्या कुछ करेगा, किस तरह से अपने बात को तोड़ मरोड़ के पेश करेगा, ये कहना बहुत मुश्किल है। जैसे कि मैं आपको एक लाइन बता देता हूं कि जो सीबीएसई के वकील थे उन्होंने कहा कि सर हमने बहुत ही स्ट्रिक्टर प्रिकॉशंस लिया है तो कोई इश्यूज नहीं है, ठीक है, ये भी चीज़ कहा। लेकिन कितना प्रिकॉशन वो तो कल भी दिख चुका है कि आज सुबह का न्यूज़ है, न्यूज़पेपर में आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, मैंने आपको कटिंग भी शायद दिखाया था कि आ, हिंदी की जगह इंग्लिश के पेपर कल चले गए एक गवर्नमेंट स्कूल में दिल्ली में। तो सोचो ये हो रहा है, क्वेश्चन पेपर एक एक घंटे में दस हज़ार निकालने हैं, ये हो रहा है। बहुत सारे इश्यूज हैं, कई जगहों से खबर आ रही है कि एक सेंटर में बारह स्टूडेंट की बजाय चालीस चालीस चौबीस चौबीस बच्चे भी बैठे हैं। अब क्या रियलिटी है ये तो बच्चे बता रहे हैं, ठीक है। आ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में तो सीबीएसई के वकील ने ये कहा कि भाई हमारा जो है वो बारह ही स्टूडेंट हम लोग बैठा रहे हैं, इससे ज़्यादा नहीं। तो गाइज अभी का अपडेट जो है वो ये है कि एग्ज़ाम्स जो है वो ऑफलाइन मोड में ही लिया जाएगा, प्रिकॉशंस के साथ में लेने का आदेश दिया है सुप्रीम कोर्ट के माननीय जजेस ने, तो इस पर कुछ नहीं किया जा सकता। अ, अभी सबसे बड़ा ये एक कमेंट मुझे बार बार जो चुभ रहा है वो ये है कि भाई आप लोगों को जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने हमारे वकील को कहा कि आप लोगों ने दे अप्रोच लेट, देखो ये लाइन है कि दे अप्रोच लेट, आप लोग देर से पहुंचे, ठीक है, अब देर हो चुकी है, तो अब इस बिलेटेड स्टेज में अब कुछ नहीं किया जा सकता क्योंकि एग्जाम शुरू हो चुके हैं। तो गाइज मैं एक चीज़ बोलूंगा, अभी अफसोस करने का समय बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अगर अभी आप अफसोस करोगे तो आप किसी और को ही अपने ऊपर हंसने का मौका दोगे। So please don't go for that thing. मैं आपको एक चीज़ बोल रहा हूं, हम लोग अपनी तैयारियों में हैं और शुरू से थे, आपको तो पता है हम लोग शुरू से थे, तो एकदम अफसोस जाहिर मत कीजिए। आप लोगों को जम के पढ़ना है, हम आपको काफ़ी चीज़ें आप लोगों के लिए अवेलेबल करा रहे हैं। आज सुबह भी वीडियो में मैंने, सुबह के वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ों को इंपॉर्टेंट चीज़ बताया। मैं अभी आपको बोल रहा हूँ कि आप बस तैयारियों में लग जाओ, ठीक है। तैयारी के लिए देखिए ये एक बुक मैं आपको फिर से रेफर कर रहा हूँ। आप लोगों ने बहुत बार मुझसे पूछा है सर किस बुक को कवर करें, बहुत अच्छा बुक कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे कहा था और मैंने इसको बहुत पहले से मैं देख रहा हूं, हर सेशन में मैं देखता हूं इसको, final revision of term one, ठीक है। इनका ये बुक जो है final revision of term one बहुत शानदार बुक है। Important MCQs of each chapter, मतलब आपको कहीं कंफ्यूजन रहने नहीं देगा, सारे चैप्टर के समरी भी मिल रहा है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट नोट्स मिल रहा है, एक्सपर्ट का जो है वो भी डिस्क्रिप्शन आपको डिटेल्स मिल जा रहे हैं, ठीक है। मतलब हर चीज वो चीज आपको मिलेगा जो आपको चाहिए इस एमसीक्यू एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। तो आपको ऑल इन वन का मामला है ये, ठीक है। Class tenth final revision of term one class tenth वाले बच्चों के लिए है, गो फॉर दिस। और बिल्कुल चिंता नहीं करो यार, हम लोग हैं, आप लोग को एकदम अ, अ, अफसोस नहीं जाहिर करना है। दुख हो रहा है, मुझे भी बहुत दुख हो रहा है, ठीक है। आप लोगों के साथ में जुड़े हुए हैं। कैंसिलेशन की जब लड़ाई चली थी, बोर्ड एग्जाम कैंसिलेशन की, उस वक्त भी बहुत लोगों को मजा लेने का मौका मिला था। लेकिन मैं एक चीज़ बोलूँगा, अगर आप इस तरह से नेगेटिव रहोगे तो दूसरों को आपके ऊपर हंसने का मौका मिलेगा। So please don't go for that. और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको अब से कुछ देर पहले एक पूरा लाइव प्रैक्टिस करके दिखाया ओएमआर शीट पर, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन हो रहा था, तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों में है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।